Hello everyone, welcome to CA Raman Luthra classes. अभी आप और मैं डिस्कस कर रहे हैं financial regulatory bodies in India के बारे में। अगर मैं मिनिस्ट्री के लेवल से बात को स्टार्ट करूं तो दो मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व है हमारे इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम को रेगुलेट करने के लिए। एक है ministry of corporate affairs and दूसरा है ministry of finance. Ministry of corporate affairs के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ finance के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ finance में कितने डिपार्टमेंट्स हैं, उनका क्या रोल है, फंक्शन है, उसको हम डिस्कस करेंगे। साथ में मिनिस्ट्री ऑफ finance ने अलग-अलग सेक्टर्स के लिए स्पेसिफिक रेगुलेटर्स को बना रखा है। ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहले, बट एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ finance ने बना रखा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बैंकिंग सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए, SEBI को बना रखा है कैपिटल मार्केट्स को रेगुलेट करने के लिए, आईआरडीएआई को बना रखा है इंश्योरेंस सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए, पीएफआरडीए बना रखा है पेंशन सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए, IFSCA बना रखा है InternationalFinancialServiceCentre units को रेगुलेट करने के लिए। हम मिनिस्ट्री ऑफ finance के डिपार्टमेंट्स, उनको रोल, उनके फंक्शन को तो डिस्कस करेंगे। साथ में जो आपके सामने पांच रेगुलेटर्स हैं उनमें से एक रेगुलेटरी बॉडी को डिस्कस करेंगे कि उस रेगुलेटरी बॉडी का क्या रोल है, क्या फंक्शन है। वो रेगुलेटरी बॉडी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। आप easily reserve bank of India को इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का मेन या सुप्रीम रेगुलेटर बोल सकते हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं? देखो, फाइनेंशियल सिस्टम की स्टार्टिंग पैसे से होती है और जो आपके पास, अ, पैसा पड़ा है, बैंक का नोट पड़ा है, वो इशू करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। करेंसी को इशू करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। करेंसी को मैनेज करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। अगर बात करें पेमेंट्स करवाने का काम, पेमेंट एंड सेटलमेंट का जो क्लियरिंग का फंक्शन है, वो सारा काम reserve bank of India monitor करता है, सुपरवाइज करता है। अ, गवर्नमेंट का खाता मेंटेन करने की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट का खाता reserve bank of India maintain करता है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पैसा आता है, जो पेमेंट्स वगैरह होती है, वो सारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ध्यान रखता है। साथ में अगर गवर्नमेंट को डेट चाहिए, गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और, तो उसको इश्यू करने का काम, सिक्योरिटीज को इश्यू करके गवर्नमेंट के लिए डेट प्रोक्योर करने का काम भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। रिजर्व्स मेंटेन करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। जो भी गोल्ड का रिजर्व है, फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व है, वो सारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास ही है। तो हमें समझ में आता है कि इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का जो मेजोरिटी काम है, मेजोरिटी टास्क है, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को दे रखा है। आज हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ेंगे कि क्या major function reserve bank of India करता है, कौन से एक्ट में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पावर दे रखी है। चलो, आपके सामने पहले ministry of finance, ministry of finance के हम डिपार्टमेंट्स को डिस्कस करेंगे। देखो, मिनिस्ट्री ऑफ finance का एक गवर्नमेंट में क्या रोल है। एक गवर्नमेंट के अंदर अलग-अलग मिनिस्ट्रीज बना रखी है जिनके स्पेसिफिक टास्क है। कोई सिविल एविएशन का ध्यान रख रहा है, कोई एजुकेशन के बारे में ध्यान रख रहा है, कोई हेल्थ केयर का ध्यान रख रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ finance को काम दिया गया है कि आप पैसे का ध्यान रखेंगे, आप पैसा लेकर आएंगे और एक्सपेंडिचर्स का ध्यान रखेंगे। अब मिनिस्ट्री ऑफ finance ने अलग-अलग डिपार्टमेंट्स को बना रखा है। बात को स्टार्ट करते हैं, सीधा पैसा चाहिए जी, गवर्नमेंट कह रही है पैसा चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ finance आपके नाम में finance आ रहा है, हमें पैसा ला के दो। तो मिनिस्ट्री ऑफ finance कह रहा है मैं रेवेन्यू इकट्ठा करूंगा।
अब वो रेवेन्यू गवर्नमेंट के लिए रेवेन्यू टैक्सेस की फॉर्म में आता है, टैक्सेस की फॉर्म में भी आता है, साथ में और भी रेवेन्यू आता है। अगर गवर्नमेंट ने कुछ इन्वेस्टमेंट्स वगैरह कर रखे हैं तो उसमें इंटरेस्ट की इनकम वगैरह हो सकती है। तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू पैसे लाने का काम करेगा, कमाने का काम करेगा। अगर दो मेजर डिपार्टमेंट्स की बात करूं डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर, तो वो है एक CBDT, central board of direct taxes, जो आपसे इनकम टैक्स लेता है, और एक है CBIC, central board of indirect taxes and custom, जो आपसे जीएसटी रिकवर करता है। तो मेजर देखो इनकम एक गवर्नमेंट की तो यही है। तो यहाँ से डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू और भी अदर इनकम्स है उधर से पैसे को रेस कर लेता है। अब मिनिस्ट्री ऑफ finance के अंदर एक और डिपार्टमेंट है जो एक्सपेंडिचर्स के ऊपर ध्यान रखता है, जो भी डिवीजन वगैरह हुआ होगा अलग अलग सेक्टर्स के लिए उनको पैसा प्रोवाइड करेगा, हाँ जी आप एक्सपेंडिचर वगैरह करें। अब ये जो एक्सपेंडिचर्स वगैरह होते हैं, इससे पहले आपके एक्सपेंडिचर होने से पहले कुछ बजट्स बना लिए जाते हैं। आप बजट सुनते हो ना, finance मिनिस्टर आके बोलता है जी हम बजट बना रहे हैं, हम इंफ्रा में इतना पैसा लगाएंगे, हम एजुकेशन में इतना पैसा लगाएंगे, डिफेंस वालों को इतना पैसा देंगे, हेल्थ केयर में इतना पैसा देंगे। तो वो बजट बनाने का काम भी मिनिस्ट्री ऑफ finance की एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, उसका अंदर जो एक बजट डिवीजन है वो करता है। डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का काम है, उसने एक स्पेसिफिक डिवीजन बना दिया, बजट का डिवीजन, जो बजट को बनाने का काम करेगा। एक साथ में और डिवीजन है इकोनॉमिक डिवीजन के नाम से, जो इकोनॉमिक सर्वे लेकर आता है। इकोनॉमिक्स की क्या हालत है अभी, हमारी इकोनॉमी का क्या हालत है इंडिया के अंदर, उसको बताता है, प्रेजेंट करता है, आगे के बारे में क्या एक्सपेक्टेशन है उसके बारे में बताता है। ठीक है जी। तो यहाँ पर बजट बन गए, रेवेन्यू का पता चल गया, एक्सपेंडिचर के बारे में पता चल गया। आगे कुछ गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग, कुछ गवर्नमेंट की कंपनीज होती है जो काम वगैरह बिजनेसेस वगैरह कर रही है। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज होती है ना, जो बिजनेस वगैरह भी कर रही होती है, तो उसमें भी गवर्नमेंट की इनकम वगैरह। अब वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज को जो ध्यान रखा जाएगा वो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज करेगा। जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, सारे के सारे बैंक्स वगैरह जो गवर्नमेंट के बैंक्स हैं, तो उनका ध्यान रखेगा डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज। अब इस पर्टिकुलर क्या कहते हैं डिपार्टमेंट ने स्पेसिफिक हमारी एंटरप्राइज का ध्यान रखा, उनकी वर्किंग का ध्यान रखा। अगर वो एंटरप्राइज में और इन्वेस्टमेंट्स करनी है या फिर उन इन्वेस्टमेंट को बेचना है, डाइवेस्टमेंट्स वगैरह करनी है, तो उसका ध्यान रखा जाएगा department of investments and public asset management के द्वारा। अगर डाइवेस्टमेंट्स के प्लान वगैरह आ रहे हैं तो उसका जो बनाएगा प्रपोजल वगैरह वो department of investments and public asset management करेगा। साथ में अगर आप कुछ गवर्नमेंट के स्कीम्स में पैसे को डालते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने पीपीएफ में पैसा डाल दिया, पब्लिक प्रोविडेंट फंड वगैरह में पैसा डाल दिया, तो उसका मैनेजमेंट भी इसी डिपार्टमेंट के पास होता है, पब्लिक एसेट मैनेजमेंट के अंदर। ठीक है ना, पब्लिक का पैसा को मैनेज कर रहे हैं आप, तो वो भी department of investments and public asset management take care करता है। ठीक है जी। अब आते हैं हमारी फाइनेंशियल सर्विसेज के रिस्पेक्ट में। जो आपकी फाइनेंशियल सर्विस है उसके बारे में डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज बनाया गया। बैंकिंग की सर्विस का ध्यान रखा जाएगा यहाँ पे, इंश्योरेंस की सर्विस का ध्यान रखा जाएगा, इंश्योरेंस की मार्केट सही तरीके से काम कर रही है, पेंशन की मार्केट सही तरीके से काम कर रही है। अब हमें समझ में, हमें पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ finance ने अपने अंदर इनके स्पेसिफिक रेगुलेटरी बॉडी को बना रखा है। अच्छा, अगर फाइनेंशियल मार्केट की बात करें तो उसका जिम्मा डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स को दे रखा है। नाइनटीज के टाइम पे जो फाइनेंशियल मार्केट है, कैपिटल मार्केट है, वो ग्रो कर रही थी, उसके अंदर थोड़ी सी टेक्निकल चीजें थी, तो उसका काम बोला कि यार डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स आप ही कर लो। मेजोरिटी काम डिपार्टमेंट ऑफ finance के अंदर जो पॉलिसी लेवल पे होता है वो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ही करता है। तो फाइनेंशियल मार्केट डिवीजन इस डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंदर ही बना दिया, यहाँ पर SEBI और IFSCA को बनवा दिया गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर ही सारा का सारा फाइनेंशियल मार्केट का काम चल रहा है, उनका देख रेख चल रही है। चलो अब हम पढ़ेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में, जो कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर बैंकिंग की सर्विस है उनको रेगुलेट करता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपके सामने है। अब कुछ स्टैटिक अवेयरनेस की बातें पढ़ेंगे, कुछ हिस्ट्री की बातें पढ़ेंगे, कभी-कभी एग्जामिनेशन में बेसिक लेवल का क्वेश्चन आ जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया था reserve bank of India act 1934 के द्वारा। 34 में एक्ट पास करा गया था, पार्लियामेंट ने ओके करा था, और जो प्रोविजंस अप्लाई करे गए थे वो अप्लाई करे गए थे फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 से। जब एक्ट बनता है तो वहां पर किसी और डेट को डेजिग्नेट करा जा सकता है कि इस दिन से इस एक्ट के प्रोविजन लगेंगे। सेम बात यहाँ पर भी थी, 34 में एक्ट ओके करा और बोला गया कि फर्स्ट अप्रैल 1935 से इस एक्ट के प्रोविजन अप्लाई कर जाएंगे। आपको दोनों डेट्स को याद करना है, दोनों ईयर को याद रखना है, ठीक है। हेडक्वार्टर्स की बात करें तो headquarters reserve bank of India का है मुंबई के अंदर। एक स्टैटिक अवेयरनेस की बात, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बना था वो एक कमीशन बनाया गया था, हिल्टन यंग कमीशन। उनके रिकमेंडेशन पे बना था कि एक सेंट्रल बैंक का रिक्वायरमेंट है जी, सेंट्रल बैंक होना चाहिए जो आ, इंडिया के बैंकिंग सिस्टम को ओवरसी करे, उसको सपोर्ट वगैरह करे। तो उसके रिस्पेक्ट में हिल्टन यंग कमीशन एक रिपोर्ट आई थी जिसके बेसिस पे RBI को बनाया गया था। हम RBI के एक्ट के प्रीएम्बल को पढ़े, किसी भी एक्ट का अगर आप प्रीएम्बल पढ़ते हैं तो पता चलता है कि किस बेसिस पे, किस फंक्शन के लिए इस एक्ट को बनाया जा रहा है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट के प्रीएम्बल ने बोला कि हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बना रहे हैं to regulate the issue of bank note. Bank note को इशू करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को दे दिया गया। एंड कीपिंग ऑफ रिजर्व, अब ये रिजर्व गोल्ड की फॉर्म में, फॉरेन एक्सचेंज की फॉर्म में होता है, with a view to securing monetary stability. जितने रिजर्व वगैरह रहते हैं उतनी एक कंट्री का फाइनेंशियल सिस्टम स्ट्रांग रहता है। आप सुनते रहते हैं ना, देखो जी इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व कितने ज्यादा है, पाकिस्तान के फॉरेक्स रिजर्व कुछ भी नहीं है, तो कहते हैं जी इंडिया बढ़िया है। होता है ना ऐसे, तो मॉनेटरी स्टेबिलिटी बनी रहती है। अगर मॉनेटरी स्टेबिलिटी रहती है तो फिर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स है वो भी आपके पास आती रहती है। चलो, and generally to operate the currency and credit system. यहाँ पे बैंकिंग का काम भी दे दिया गया, बोला करेंसी एंड क्रेडिट का सिस्टम। करेंसी का मतलब तो हमें पता है, बैंक नोट इशू कर रहे हैं। क्रेडिट सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करने का काम आ गया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। क्रेडिट्स देने हैं तो किस तरीके से देने हैं वो भी बताया जाएगा, RBI बताएगी। ओके, अब हम पढ़ेंगे अलग अलग एक्ट से, सारी की सारी इंफॉर्मेशन इन एक्ट से ही निकलती है। चलो जी, हम पढ़ेंगे मैक्रो लेवल पे किन एक्ट्स में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को क्या क्या फंक्शन के लिए बात कर रखी है। चलो, अगर हम RBI एक्ट की बात करें तो RBI एक्ट में बड़ी सारी बातें बोल रखी है। सेंट्रल बैंकिंग का फंक्शन, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, डिपॉजिट टेकिंग वगैरह है, non deposit taking financial institution है, तो उनके रेगुलेशन का काम बोल रखा है। क्रेडिट इंफॉर्मेशन को गैदर करने का काम बोल रखा है। जो आपका मॉनेटरी पॉलिसी बनाने का काम है उसको भी, उसके बारे में भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट में बात कर रखी है, ठीक है ना। एक्ट के रिस्पेक्ट में एक सेपरेट सेशन अगर आपके एग्जाम के लिए रेलिवेंट है तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा वो, ठीक है ना। उसके रिस्पेक्ट में एमसीक्यूज भी प्रोवाइड कर दूंगा। चलो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट को देखते हैं। प्रीएम्बल को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एक पब्लिक डेट का एक्ट है। अगर गवर्नमेंट को पैसा रेज करना है तो वो पैसा रेज करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। गवर्नमेंट अपनी सिक्योरिटीज देता है, गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, डेट चाहिए। अगर आपको डेट चाहिए, आप एक कंपनी चला रहे हैं तो डिबेंचर्स वगैरह आप इशू करते हैं ना, डिबेंचर सिक्योरिटी है, बॉन्ड सिक्योरिटी है, आप इशू करते हैं, लोगों से पैसा ले लेते हैं और फिर वापस करना पड़ता है जो भी ड्यूरेशन होता है उस डेट का। ऐसे अगर गवर्नमेंट को पैसा चाहिए तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट की सिक्योरिटी इशू करेगी, आप उसमें अप्लाई करेंगे। रिटेल डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होती है ना, आप डायरेक्टली कह रहे हैं कि हाँ जी मैं खरीदूंगा, मैं खरीदूंगा, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी सेफ सिक्योरिटी है, गवर्नमेंट ने जितना बोला है मेरे को इंटरेस्ट देगी उतना इंटरेस्ट मिलेगा और पैसा डूबेगा नहीं, तभी तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी लेते हैं। तो पब्लिक डेट एक्ट बताता है कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज को इशू करने का तरीका क्या रहेगा और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसको मैनेज करेगा। लिखा हुआ है ना, to the management by Reserve Bank of India of public debt of government. Government के लिए एक डेट है पब्लिक का, गवर्नमेंट ने जो सिक्योरिटीज को इशू करा। चलो गवर्नमेंट ऑफ सिक्योरिटीज एक्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर लॉज दे रखे हैं, रूल्स बता रखे हैं कि सिक्योरिटीज को किस तरीके से इशू करा जाएगा। ये भी मैनेज किसको करना है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को। ओके जी, चलो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट की अगर बात करें तो इसके अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को काम दे रखा है कि आपको फॉरेन एक्सचेंज मार्केट को यहाँ पर बनाना है, डेवलप करना है और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को ध्यान रखना है कि इंडिया से जो भी फॉरेन एक्सचेंज की पेमेंट्स वगैरह हो रही है उस पर रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने हैं। ओके जी, यहाँ पर आपके कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन होते हैं और करंट अकाउंट के ट्रांजेक्शन होते हैं, उसके बारे में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ध्यान रखेगा। ठीक है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट बनाया गया जो सेंट्रल बैंकिंग का फंक्शन करना है, जो क्रेडिट के सिस्टम को मेंटेन करने का काम करना है, तो उसके रिस्पेक्ट में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के थ्रू सारे के सारे बैंक को रेगुलेट करा जाता है। इसके अंदर पावर दे रखे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कि आप डायरेक्शन, सर्कुलर्स वगैरह बैंकिंग इंडस्ट्री को इशू कर सकते हैं। जो भी आप उनको बोलेंगे बैंक्स को, वो उनको परफॉर्म करना पड़ेगा। चलो आगे कुछ स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन आती है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को रिपोर्ट करती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के फंक्शन को ईज करने के लिए बनी है। जैसे कि एक आपकी कंपनी है, कॉर्पोरेशन है, deposit insurance and credit guarantee corporation act. हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फाइनेंशियल सिस्टम को बना दिया, बैंक्स को बना दिया। अब अगर बैंक कभी फेल हो जाता है तो उस केस में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की इमेज खराब हो जाती है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहेगा जी हमारा बैंक फेल हो जाए, ये तो हमारी नाकामी हो गई ना कि हम उस पर ध्यान नहीं रख पाए, हमने इतना ज्यादा क्या कहते हैं हमें पावर्स वगैरह दे रखे हैं और वो हम पावर्स को एक्सरसाइज करके उस बैंक को अच्छे से फंक्शन करने के लिए मजबूर नहीं कर पाए, फिर भी वो फेल हो गया। समझ रहे हो बात? तो इस रिस्पेक्ट में कभी ना कभी अगर कोई बैंक फेल हो जाता है तो फिर भी कोई ना कोई इंश्योरेंस होनी चाहिए जो भी डिपॉजिटर वगैरह है। तो इसके लिए बना रखा है deposit insurance and credit guarantee corporation को।
ये क्या करता है, अगर आपने कोई पैसे को डिपॉजिट कर रखा है किसी बैंक के अंदर और वो बैंक खुदा ना खास्ता फेल हो जाए, वैसे reservebankofindia फेल नहीं होने देगा, अगर वो फेल हो जाता है तो जो भी आपके पैसे पड़े हैं उसको ये इंश्योरेंस कंपनी वापस करेगी। इसमें एक लिमिट है जो आज के टाइम पे फाइव लाख रुपीस की है, फाइव लाख रुपीस की है, ठीक है जी। चलो अब reservebankofindia का काम है जी बैंकिंग सेक्टर को रेगुलेट करना, डेवलप करना। reservebankofindia ने अलग-अलग बैंक्स को बना दिया जो स्पेसिफिक सेक्टर्स को रेगुलेट करेंगे। अब reservebankofindia कह रहा है मैं तो पूरे बैंक को रेगुलेट कर रहा हूँ। स्पेसिफिक बैंक्स को बनाया गया कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का ध्यान रखेंगे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक को बनाया गया जो फाइनेंशियल असिस्टेंस देगा टू एक्सपोर्टर्स एंड इंपोर्टर्स। ऐसे ही नाबार्ड को बनाया गया national bank for agriculture and rural development, rural area के डेवलपमेंट के लिए वहां पे क्रेडिट पहुंचाया जाए तो उसके रिस्पेक्ट में नाबार्ड को बनाया गया, जिसको फंक्शन दिया गया कि आप सुपरवाइज करेंगे जो रीजनल रूरल बैंक्स है, कोऑपरेटिव बैंक है, एग्रीकल्चर वाली सोसाइटीज है, उनको रेगुल-, उनको सुपरवाइज करने का काम आप करेंगे। रेगुलेट तो reservebankofindia ही कर रहा है। reservebankofindia ने बोला हाँ बस स्पेसिफिक सेक्टर्स के लिए आपको बनाया जा रहा है, बैंकिंग का फंक्शन तो मेरा ही है, बट आप रूरल एरिया के डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे, ठीक है जी, समझ में आता है। ऐसे ही नेशनल हाउसिंग बैंक को बनाया जो हाउसिंग finance, हाउसिंग इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट करेगा, उनको प्रमोट करेगा, हाउसिंग सेक्टर के अंदर finance को प्रोवाइड करेगा, ठीक है जी। ऐसे एक बनाया N A B F I D, national bank for financing infra and development, ये लेटेस्ट है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, जिसके अंदर इंफ्रा फाइनेंसिंग एंड इंफ्रा के रिलेटेड जो बॉन्ड एंड डेरिवेटिव मार्केट है उसको डेवलप करने का काम करा जाएगा। एक और आपका स्पेसिफिक सेक्टर का बैंक है जो बनाया गया वो है SIDBI, small industry development bank of India. यहाँ पर स्मॉल स्केल जो सेक्टर पे काम चल रहा है, स्मॉल इंडस्ट्रीज है, उनको प्रमोट करने का, उनको finance प्रोवाइड करने का, रीफाइनेंस की, आ, मतलब फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का काम ये सिडबी करेगा। ये जो पांच बैंक स्पेसिफिक सेक्टर्स के लिए बनाए गए, एग्जिम बनाया गया एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए, नाबार्ड बनाया गया रूरल एरिया में डेवलपमेंट करने के लिए, क्रेडिट प्रोवाइड करने के लिए, हाउसिंग बैंक बनाया गया हाउसिंग सेक्टर को finance प्रोवाइड करने के लिए, ऐसे ही N A B F I D बनाया गया इंफ्रा सेक्टर के लिए, सिडबी बनाया गया स्मॉल सेक्टर के लिए। इन पांचों को क्यूमुलेटिवली बोला गया all India financial institution, all India financial A I F I. हम आगे जाके जब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को पढ़ेंगे, आपके सामने ना देखो ये फाइनेंशियल पूरा का पूरा financial, uh, system, Indian financial system. अभी तो हम रेगुलेटरी बॉडी को पढ़ रहे हैं, आगे जाके हम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को भी पढ़ेंगे। यहाँ पर बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट्स, इंश्योरेंस, पेंशन सारे के सारे पढ़ेंगे। फिर हम फाइनेंशियल क्या कहते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो आपके मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट हैं या फिर आपके कैपिटल मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वो सारे के सारे हम बाद में पढ़ेंगे। अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो रेगुलेटरी बॉडी का पार्ट है, बट कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन बाकी चीजों की भी आपको होनी चाहिए। अभी इसके अंदर जो हम डिस्कस कर रहे थे, अ, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के रिस्पेक्ट में reservebankofindia ही रेगुलेशंस लेकर आता है। इनके लिए स्पेसिफिक रेगुलेशंस आती है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इन पांचों के लिए। बाकी बैंक्स के लिए अलग रेगुलेशन आता है, इनको स्पेशलाइज्ड रेगुलेशन करना पड़ता है ना, क्योंकि इनका काम बिजनेस करना नहीं है, इनका काम एक न, एक तरीके से डेवलपमेंट का है। ये एक रोल प्ले कर रहा है हमारी क्या कहते हैं इकोनॉमी, एक पर्टिकुलर सेक्टर को डेवलप करने के लिए।
ठीक है जी, ओके जी। आगे बात करेंगे payment and settlement system act. आप जो भी पेमेंट्स वगैरह कर रहे हैं उसके पीछे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मॉनिटरिंग है, सुपरविजन है। जनरली जो पेमेंट सिस्टम है, जो मेजर पेमेंट सिस्टम है, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही ओन करता है। अगर reserve bank of India own नहीं करता तो इनडायरेक्टली उसको ओन करता है, कुछ ना कुछ स्टेक होता है। अगर बात करूं जो आप पेमेंट सिस्टम आजकल यूज कर रहे हैं बहुत ज्यादा, वो है यूपीआई, वो एनपीसीआई चलाता है। एनपीसीआई के अंदर भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का कंट्रोल है, इन्वेस्टमेंट्स वगैरह है, ठीक है ना। तो पेमेंट सिस्टम को रेगुलेट करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। पेमेंट सिस्टम सही तरीके से काम करेंगी तभी तो फाइनेंशियल सिस्टम चलेगा। अगर पैसे ट्रांसफर ही नहीं हो रहे तो क्या फाइनेंशियल सिस्टम चलाओगे? ओके, एक और एक्ट आता है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर है, वो है फैक्टरिंग एक्ट। फैक्टरिंग एक्ट एक स्पेसिफिक बैंक के finance के रिस्पेक्ट में एक्ट को बना दिया गया। आपके अगर कोई डेटर्स वगैरह है, आप बिजनेस करें, आपको पैसे किसी से लेने हैं, तो आप उसको असाइन करके बैंक को देके उनसे आप लोन ले सकते हैं। आपके जो रिसीवेबल्स हैं, जो डेटर्स हैं, आपने उसको असाइन कर दिया, हाँ जी बैंक इससे पैसा रिकवर कर लो, मेरे को अभी पैसे की रिक्वायरमेंट है तो मेरे को लोन दे दो इसके अगेंस्ट। तो ये रेगुलेट करता है assignment of receivables factoring act, ठीक है। अगला आपका एक्ट आता है credit information companies act 2005। Reserve bank of India के पास ये भी फंक्शन है, एक्ट के अंदर उसको पावर है कि वो क्रेडिट इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकता है। इसके रिस्पेक्ट में क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज बनाई जाती है जो ध्यान रखती है आपकी क्रेडिट हिस्ट्री का, और वो फाइनेंशियल सिस्टम को प्रोवाइड करते हैं। अगर किसी क्रेडिट हिस्ट्री खराब है तो फाइनेंशियल सिस्टम को बता दिया जाएगा, अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को प्रोवाइड कर दिया जाएगा ताकि आपको लोन वगैरह ना मिले जी इनकी हिस्ट्री खराब है, ठीक है। अगला एक्ट आता है securitisation and reconstruction of financial asset and enforcement of security interest act. पहले बैंकिंग के पर्सपेक्टिव से समझते हैं। बैंक को यहाँ पर बड़ा सारा फंक्शंस वगैरह दे दिए गए जी, आप पैसे को लोन के फॉर्म में बांटो, अलग-अलग बैंक्स हैं। अब वो बैंक्स कुछ सिक्योरिटीज लेके आपको लोन देते हैं। अब दिक्कत की बात यह आ रही थी कि जो भी बैंक्स लोन वगैरह दे रहे थे वो लोन लोग रीपे नहीं कर रहे थे, और जो सिक्योरिटीज वगैरह ले रखी थी बैंक ने वो लोन को देने के अगेंस्ट, वो सिक्योरिटी को जब एनफोर्स कराने जाते थे, वो सिक्योरिटी को जब कब्जे में लेने जाते थे बैंक, तो वहां पर क्या कहते हैं लड़ाई हो जाती थी और फिर क्या कहते हैं कोर्ट के केस चल जाते थे। अब वो पैसा रिकवरी करने में, कोर्ट का केस तो पता है ना, रिकवरी करने में सालों साल लग जाते हैं, बैंक की हालत तो खराब हो जाएगी। तो इसके रिस्पेक्ट में एक स्पेसिफिक एक्ट बनाया गया, सरफेसी एक्ट, जो आपके सामने है, securitisation and reconstruction of financial asset and enforcement of security interest. अभी हम इस पार्ट को देखते हैं, एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट। यहाँ पर क्या पावर दी गई कि बैंक के पास जो सिक्योरिटी इंटरेस्ट पे है, मतलब जो सिक्योरिटी उसको मिली है, जो कोलेटरल सिक्योरिटी, कोई प्रॉपर्टी के कागजात वगैरह मिले हैं, उसको वो एनफोर्स करा सके, इसके रिस्पेक्ट में ये एक्ट बनाया गया। अब अलग कोर्ट्स में जाने की जरूरत नहीं है, जो इस एक्ट के अंदर कोर्ट बनेंगे वहां पर जाके इजीली बैंक सिक्योरिटी का एनफोर्समेंट कराता है और सिक्योरिटीज को बेच के, प्रॉपर्टी फॉर एग्जांपल आपने सिक्योरिटी में दे रखी है, उसको बेचेगा और अपने पैसे को फटाफट रिकवर कर लेगा, जो यहाँ के रूल्स को फॉलो करते हुए।
पहले से बहुत आसान हो गया बैंक्स को पैसे को रिकवर करना। साथ में आगे इसका एक्ट है, एक पार्ट ऑफ एक्ट है securitization and reconstruction of financial asset. जो भी बैड लोन्स वगैरह होते हैं तो वो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनती है। वो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी इन लोन्स को सिक्योरिटी की फॉर्म में आगे बेच देते हैं, बांट देते हैं, सिक्योरिटीज इशू हो जाती है। तो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनती है, जो भी आपके लोन को रीस्ट्रक्चर वगैरह करा जाता है उसका काम एआरसी वगैरह करती है। तो एआरसी को भी, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को भी reservebankofindia रेगुलेट करता है। समझ में आती है बात? चलो, इस एक्ट के अंदर एक और काम करा गया, जो ये एनफोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी की हमने बात करी ना, इसके रिस्पेक्ट में पहले पता क्या होता था कि एक ही प्रॉपर्टी के कागजात के बेसिस पे अलग-अलग बैंक से ना लोन ले लेते थे, डुप्लीकेट्स वगैरह बन जाते थे, उसके बेसिस पे हर एक बैंक पे जाके वो कागजात देते थे और लोन लेते रहते थे। तो मल्टीपल बैंक्स पे एक ही प्रॉपर्टी के ऊपर लोन दे रखा है, तो आप समझो यहाँ पे फ्रॉड तो होना ही है। तो इससे बचने के लिए, इससे अब इसकी पॉसिबिलिटी को कम करने के लिए हमारी जो गवर्नमेंट है उसने बनाया एक सेंट्रल डेटाबेस, सेंट्रल रिपोजिटरी बनाया। इसका नाम रखा गया सरसाई। सरसाई आप जाके वेब पे सर्च कर सकते हैं। ये सेंट्रल रजिस्ट्री है जहां पर सारी की सारी इंफॉर्मेशन, जो भी सिक्योरिटी इंटरेस्ट क्रिएट करा किसी बैंक ने, उसको इस डेटाबेस में डालना पड़ता है। अब अगर कोई बैंक लोन दे रहा है तो वो चेक कर लेगा ये जो प्रॉपर्टी आई इसके ऊपर पहले कोई लोन तो नहीं दे रखा, ठीक है जी। तो काफी एक इंपॉर्टेंट डेटाबेस बनाया गया इस एक्ट के द्वारा। ओके जी, चलो अब हम फंक्शंस ऑफ RBI पढ़ेंगे। ये सारे के सारे फंक्शन इन एक्ट से ही निकले हुए हैं, इन एक्ट से ही निकले हुए हैं। reservebankofindia के एक्ट से मेजर फंक्शन निकले और बाकी जो अदर एक्ट है इनको पावर दी reservebankofindia को, वो फंक्शंस को अब हम नीचे पढ़ने वाले हैं, ठीक है जी। चलो पहला फंक्शन आता है मॉनेटरी पॉलिसी का। reservebankofindia के एक्ट के अंदर चैप्टर मेंशन्ड है जो स्पेसिफिकली मॉनेटरी पॉलिसी के रिस्पेक्ट में बात करता है कि reservebankofindia हमारी इन्फ्लेशन, हमारी कंट्री में जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल में करने के लिए मनी के सप्लाई को रेगुलेट करेगा, उसको मतलब ध्यान में रखेगा, चेक में रखेगा कि मनी सप्लाई ज्यादा तो नहीं है, कम तो नहीं है, depending upon inflation. Monetary policy के अंदर क्या बोला, monetary policy refers to the use of monetary instruments under the control of central bank. जो मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट सेंट्रल बैंक के कंट्रोल में उनको यूज करके वो इंटरेस्ट रेट में चेंजेस वगैरह करेगा, मनी सप्लाई में चेंजेस वगैरह करेगा उसके बेसिस पे, ताकि वो जो मॉनेटरी पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव है कि हमें इन्फ्लेशन को कम करना है या फिर हम इन्फ्लेशन को थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं ताकि ग्रोथ हो, उसके बेसिस पे वो एक्शन लेगा, ठीक है ना। चलो मार्केट ऑपरेशंस की अगर बात करें तो मार्केट ऑपरेशंस दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक तो मॉनेटरी पॉलिसी के ऑपरेशंस हो गए, जैसे कि अगर आपको मनी सप्लाई को बढ़ाना है, कम करना है, उसके बेसिस पे reservebankofindia कुछ सिक्योरिटीज को परचेज या सेल कर देगा ताकि मार्केट से पैसा निकल जाए। अगर reservebankofindia कुछ सिक्योरिटीज को सेल करता है तो यहाँ पर पब्लिक से पैसा आ जाता है, सेल करा पब्लिक से पैसा आ गया, मार्केट में पैसा कम है, मार्केट में अगर पैसा कम है तो उतना पैसा है ही नहीं जिससे डिमांड क्रिएट हो सके, जिससे लोग परचेजिंग वगैरह कर सके, तो थोड़ा सा इन्फ्लेशन चेक में रहता है, कम रहता है। ऐसी मॉनेटरी पॉलिसी के अलग अदर अदर जो ऑपरेशंस है वो reservebankofindia को करने पड़ते हैं, साथ में फॉरेन एक्सचेंज के ऑपरेशंस भी करता है।
आपने सुना होगा बड़े सारे रिजर्व्स पड़े रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास, और कभी ना कभी न्यूज आती है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक major chunk of foreign reserve को डंप कर दिया। ये डंप क्यों करा जाता है? ताकि जो हमारा एक्सचेंज, जो external value of rupee, rupee है उसको कहीं ना कहीं चेक में रखा जा सके, हमारा रुपया ज्यादा डेप्रिसिएट ना हो जाए। इसके बेसिस पे अगर डॉलर बढ़ रहा होता है ना तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करता है, बड़ा सारा एक 25 बिलियन डॉलर लेगा और इंटरनेशनल मार्केट में जाके उसको सेल कर देगा, ताकि डॉलर थोड़ा सा नीचे हो जाए और हमारा रुपी थोड़ा सा ठीक रहे उसके लेवल पे। तो ये फॉरेन एक्सचेंज के ऑपरेशन भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करता है। मेजर फंक्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ये। चलो, regulation and supervision of banking and non banking financial institution, जो, अ, एनबीएफसी है जो स्पेसिफिकली बैंकिंग रिलेटेड काम कर रहे हैं उसको RBI रेगुलेट करता है, और जो बाकी के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है कैपिटल मार्केट्स के हैं उसको स्पेसिफिक रेगुलेटर्स, जो अदर रेगुलेटर के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनको स्पेसिफिक रेगुलेटर्स ही रेगुलेट करेंगे, बट जो बैंकिंग रिलेटेड काम कर रहा है थोड़ा सा भी उसको reserve bank of India regulate करेगा, ठीक है ना। RBI के एक्ट के अंदर banking and NBFI non banking financial institution दोनों के रेगुलेशन की पावर दे रखी है, और इस एक्ट के अंदर प्रोविजन डाला गया कि अगर कोई स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन है जो अलग रेगुलेटर के अंदर आता है तो उसको रेगुलेट RBI नहीं करेगा, उसको फिर वो स्पेसिफिक रेगुलेटर रेगुलेट करेगा। ओके जी, चलो, regulation of money, forex, government security market and also can also certain financial derivatives, ये सारे regulation reserve bank of India के पास है। मनी मार्केट के रिस्पेक्ट में लॉज वगैरह कौन बनाएगा? Reserve bank of India. आप जाके चेक करेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे जो मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट है उस पे कैसी डीलिंग होगी, कितने अमाउंट्स में डीलिंग होगी, कितना मिनिमम अमाउंट होगा, उसके बारे में सारी बातें बोल रखी हैं, ठीक है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की बात करें, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट को रेगुलेट करेगा, उसको ओवरसी करेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और कुछ एलिमेंट्स ऑफ कॉर्पोरेट डेट, देखो corporate debt generally capital market में चले जाता है, बट अगर शॉर्ट टर्म की डेट को रेस करा है तो उसको मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू करा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल कमर्शियल पेपर, जो कॉर्पोरेट डेट है वो कहेगा यार अगर एक साल के लिए लोन चाहिए तो कमर्शियल पेपर की फॉर्म में आप पैसे को रेस कर सकते हैं, जिसको reserve bank of India regulate करता है। और साथ में लिखा है and derivative relating to interest rate, अगर कोई डेरिवेटिव ट्रांजेक्शन लिया है इसके बारे में हम आगे जाके जब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स को पढ़ेंगे तब आपको एक एक डेरिवेटिव जो इंस्ट्रूमेंट है उसको समझाया जाएगा, चाहे वो फ्यूचर्स हो, फॉरवर्ड हो, स्वैप्स हो, ऑप्शंस वगैरह हो। बट अभी के लिए जो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह है इंटरेस्ट के फॉर्म में, जो इंटरेस्ट रेट पे डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनको RBI रेगुलेट करेगा। एंड फॉरेन एक्सचेंज के डेरिवेटिव्स, यहाँ पर हम बात को थोड़ा सा एक्स्ट्रा थोड़ा सा आगे लेके जाते हैं। फॉरेन एक्सचेंज के जो डेरिवेटिव्स है यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पावर मिल गया। अगर फॉरेन एक्सचेंज के डेरिवेटिव्स की बात करें जो स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, सेंसेक्स पे लिस्टेड है, तो उसको कौन रेगुलेट करेगा?
तो आपने देखा होगा जो भी स्टॉक एक्सचेंजेस वगैरह है उनको रेगुलेट करता है SEBI. अगर इस स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्ट की बात करें, अगर फॉरेन एक्सचेंज के ऊपर कोई डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है जो स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो उसको दोनों रेगुलेट करेगा। कौन? SEBI भी रेगुलेट करेगा and reserve bank of India भी रेगुलेट करेगा। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट की बात करें तो वहां पर एक चैप्टर दे रखा है जॉइंट मैकेनिज्म के नाम का। यहाँ पर एक कमेटी बनाई जाती है। अगर कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहां पर थोड़ी सी एम्बिग्यूटी है कि कौन सा रेगुलेटर रेगुलेट करेगा, तो इस जॉइंट कमेटी के अंदर बैठते हैं finance मिनिस्टर जो होता है वो इसका चेयरपर्सन होता है और वो फिर डिसाइड करते हैं कि कौन सी बॉडी, कौन सी रेगुलेटरी बॉडी इस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट या फिर इंस्टीट्यूशन को रेगुलेट करेगी। समझ में आता है ना लॉजिक थोड़ा थोड़ा? ऐसा थोड़ा ना कि एक ही बॉडी पे बड़े सारे रेगुलेटर्स को नहीं लेकर आएंगे अनलेस एंड अनटिल रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे इस केस के अंदर फॉरेन एक्सचेंज की जो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स है इसमें दोनों रेगुलेटरी बॉडी RBI जो लिस्टेड है, RBI एंड SEBI दोनों रेगुलेट करेंगे। ओके जी, चलो पेमेंट एंड सेटलमेंट। अगर आपको अभी थोड़ा थोड़ा ऊपर से जा रही है बात तो अभी आप बने रहे लेक्चर्स के साथ। आगे जाकर जब हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, ये पूरा फाइनेंशियल सिस्टम अगर कंप्लीट हो जाएगा ना जिस दिन, तब आपको बात बहुत अच्छे से समझ में आएगी। तो ये फाइनेंशियल सिस्टम समझने के लिए थोड़ी बातें तो ओवरलैप करेंगी। ये पूरा फाइनेंशियल, हमारा पर्पस ही है कि पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को हम समझ सकें। चलो वापस से और एक्ट को देखते हैं भाई, और क्या-क्या पावर्स हैं और क्या-क्या फंक्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। तो पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम को हम पढ़ के आ चुके हैं कि इसके बारे में powers reserve bank of India के पास है। अगर मेन रोल की बात करें तो यहाँ पर सिस्टम को प्रोवाइड करने का काम करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही आपको पेमेंट सिस्टम प्रोवाइड करता है, रेगुलेट करने का काम करता है। अगर और भी पार्टिसिपेंट्स इन्वॉल्व होते हैं ना, जैसे गूगल पे है, पेटीएम वगैरह है, ये पार्टिसिपेंट्स है आपको पेमेंट करवाने में, और इसका यूजर भी होता है, खुद भी तो यूज करता है पेमेंट सिस्टम को। जो भी आपको payments reserve bank of India को पेमेंट करनी होती है गवर्नमेंट के बिहाफ पे, या फिर चीजों को, अ, पैसे को लेना होता है, कलेक्ट करना होता है गवर्नमेंट के लिए। चलो करेंसी मैनेजमेंट की अगर बात करेंगे तो under section number 22 of RBI act यहाँ पर इश-, अ, पावर दे रखे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कि आप बैंक नोट्स को इशू कर सकते हैं, इसलिए बैंक नोट के ऊपर गवर्नर का सिग्नेचर होता है, ठीक है ना। चलो अगर करेंसी की बात करेंगे तो यहाँ पर जो पावर दे रखी है वो 2 से लेके दस हजार रुपए तक के नोट को आप इशू कर सकते हैं, ठीक है ना। 2 से लेके दस हजार रुपए तक के नोट को इशू करा जा सकता है इन डिनोमिनेशन के अंदर। स्पेसिफिक डिनोमिनेशन भी मेंशन्ड है, अ, 100 का, 200 का, 500 का, 1000 का, 2000 का, 5000 का या 10,000 का, इन डिनोमिनेशन में आप इशू कर सकते हैं। साथ में जो रुपी के कॉइन होते हैं वो देखो गवर्नमेंट इशू करती है, वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, बट जो अगर आपको आपको फाइनेंशियल सिस्टम में डालना है तो वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करेगी। ये गवर्नमेंट जो कॉइन्स की मिंटिंग वगैरह वो गवर्नमेंट के पास होती है, बट इसको सर्कुलेशन में लाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को दे दिया जाएगा, जो अलग-अलग बैंक्स को प्रोवाइड कर देगी। ओके जी, चलो, bankers to bank and bankers to government, ये बहुत बड़ा फंक्शन है हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। सबसे पहले बैंकर्स टू बैंक की बात करें तो बड़े सारे बैंक यहाँ पे फंक्शन कर रहे हैं। अब उनको अगर कभी लोन वगैरह चाहिए तो वो जाते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। जो भी इंटर बैंक ट्रांजेक्शन वगैरह करनी है, देखो अगर बैंक की बैंक की ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो उनको भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास खात-, खाता खुलवाना पड़ता है अलग-अलग बैंक्स को। यहाँ पर कुछ रिजर्व वगैरह भी मेंटेन कराते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। वो सारे के साम, वो सारे के सारे काम आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास करंट अकाउंट खुलवा के करना होता है, बैंक खुलवाता है। As a banker to bank, the Reserve Bank of India fulfil this role. While discharging this role, Reserve Bank of India focuses on interbank transaction, जो सेटलमेंट वगैरह है, एक बैंक की दूसरे बैंक से जो ट्रांजेक्शन उसको करवाता है, providing an efficient means of fund transfer for bank, uh, enabling bank to maintain their account with Reserve Bank of India for statutory cash reserve. कुछ कैश रिजर्व के बारे में बैंक्स के ऊपर अगर कुछ रेगुलेशन लगा रखी है, जैसे C R R, S L R, C R R की बात करेंगे, वो आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास मेंटेन करना पड़ता है। ऐसे ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट। अगर कोई बैंक, अ, प्रॉब्लम्स में आ जाता है, उसके पास लिक्विडिटी नहीं है, तो वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पैसे को रेस कर सकता है। As a lender of last resort, uh, it can come to the rescue of a bank that is solvent but faces temporary liquidity problem by supplying it with much needed liquidity. पैसे को प्रोवाइड कर देगी कुछ टाइम के लिए अगर टेम्परेरी लिक्विडिटी वगैरह है। अगर कुछ गलत काम हो रहा होगा तो उसके मैनेजमेंट को भी टेक ओवर कर लेगी, जैसा हमने देखा है येस बैंक के केस के अंदर। चलो, अगर करंट अकाउंट ओपन कराने की बात करें तो वो जो सिस्टम यूज करता है वो है e Kuber system, core banking solution CBS at the regional office of RBI. जो भी बैंक का जहाँ पे भी रजिस्टर्ड है बैंक का, अ, कॉर्पोरेट ऑफिस, उसके रिस्पेक्ट में जो रीजनल ऑफिस है RBI का वहीं पे, तो वहाँ पे आप ई कुबेर के अंदर आपका, आपका जो होता है ना, अ, करंट अकाउंट, उसको मेंटेन कर सकते हैं। चलो, बैंकर टू गवर्नमेंट की बात करेंगे तो RBI act as a bank to both central as well as the state governments. तो इनके रिस्पेक्ट में जो रिसिप्ट्स हैं, पेमेंट्स वगैरह हैं, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करेगा। चलो, debt and cash management for central and state government, या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को डेट मैनेजर बोला जाता है। यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने बिहाफ पे भी एक लोन दे देती है अ, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट्स को, जिसको बोला जाता है वेज एंड मीन्स finance. एक तरह का जैसे ओवरड्राफ्ट का अकाउंट होता है हमारा, हमारे पास एज इन बिजनेसमैन के पास, तो वैसे ही गवर्नमेंट के लिए भी एक ओवरड्राफ्ट का अकाउंट होता है जो reserve bank of India provide करता है। तो इनकी लिमिट्स हर बार रिवाइज होती रहती है, बताते रहते हैं वो आपको, reserve bank of India announce करता रहता है। तो वेज एंड मीन्स एडवांस के अंदर गवर्नमेंट शॉर्ट टर्म की लिक्विडिटी में कोई अगर वो मिसमैचेस है तो यहाँ से पैसे को रेज कर सकते हैं। और वैसे भी अगर कोई पब्लिक डेट इशू करना है, कोई सिक्योरिटीज वगैरह को इशू करना है, तो वो फंक्शन भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट की बात करें, जो आपका करंट एंड कैपिटल अकाउंट के ट्रांजेक्शन है वो सारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही हैंडल करता है। दो ब्रॉड कैटेगरीज हैं, एक है आपकी कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन, इसके अंदर एसेट्स एंड लाइबिलिटी, अगर आपके कोई पर्सन रेजिडेंट इन इंडिया और उसके इंडिया के बाहर के एसेट्स एंड लाइबिलिटी में कोई चेंजेस आ रहा है तो उसको कैपिटल अकाउंट की ट्रांजेक्शन बोलते हैं। अगर कोई पर्सन रेजिडेंट आउटसाइड इंडिया है और इंडिया के अंदर उसके कोई एसेट एंड लाइबिलिटी में चेंज आ रहा है उसको कैपिटल अकाउंट की ट्रांजेक्शन बोलते हैं। कोई लाइबिलिटी, जो लाइबिलिटीज वगैरह उसमें कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी भी इंक्लूड होता है। इसके एग्जांपल्स है foreign direct investments, foreign portfolio investment, external commercial borrowings वगैरह, ये सारी कैपिटल अकाउंट की ट्रांजेक्शन है। करंट अकाउंट की ट्रांजेक्शन की बात करें तो जो ट्रांजेक्शन कैपिटल अकाउंट में नहीं आती, एसेट एंड लाइबिलिटी में कोई फर्क नहीं आ रहा, तो उसको हम बोलते हैं करंट अकाउंट की ट्रांजेक्शन। फॉर एग्जाम्पल कोई एक्सपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, पर्सनल रेमिटेंस, कोई गिफ्ट वगैरह है, आ, आपके क्या कहते हैं फॉरेन में कोई लोग रहते हैं, रिलेटिव्स रहते हैं जो पैसा भेज रहे हैं, ये सारे करंट अकाउंट के ट्रांजेक्शन हैं। चलो अब ये जो आपके करंट एंड कैपिटल अकाउंट के ट्रांजेक्शन है, इसमें नेट पता चल के आता है कि फॉरेन एक्सचेंज की हमें कमाई हुई है या हमारे यहाँ से पैसा बाहर निकल गया है। तो मैनेजमेंट ऑफ फॉरेन रिजर्व की अगर बात करें तो RBI act as a custodian of foreign exchange reserve. आप इंडिया के अंदर फॉरेन करेंसी को नहीं चला सकते। आपको इंडिया के अंदर अगर फॉरेन करेंसी आपके पास आती है तो आपको उसको रुपी में कन्वर्ट कराना पड़ता है और वो foreign currency reserve bank of India के पास रहती है, तो उसकी custody reserve bank of India रखता है। अब जो फॉरेक्स रिजर्व है वो इम्पैक्ट कहाँ से होते हैं? वही जो आपने कैपिटल अकाउंट की ट्रांजेक्शन एंड करंट अकाउंट की ट्रांजेक्शन करी, ये बताएगा कि फॉरेक्स रिजर्व बढ़े हैं या फिर कम हुए हैं। चलो कंज्यूमर एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पूरा बैंकिंग सिस्टम चला रहा है तो वो लोगों को डायरेक्शन दे रहा है, पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर बैंक्स को डायरेक्शन देगा कि आप ऐसे ऐसे फंक्शन करें। फॉर एग्जांपल अगर बात करें कोई अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स हैं तो उसके रिस्पेक्ट में रिसेंटली कुछ डायरेक्शंस वगैरह आई हैं कि आपको मेल्स वगैरह भेजने हैं जिसका भी पैसा है, तो पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर कंज्यूमर के एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन के लिए reserve bank of India function करता रहता है, चाहे वो एडवर्टीजमेंट की फॉर्म में हो या फिर डायरेक्शंस की फॉर्म में हो। <clears throat> फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड डेवलपमेंट, अलग अलग फाइनेंशियल इंक्लूजन की स्कीम्स आती रहती है जिसके अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो फोकस है वो अंडरसर्व्ड एंड अनसर्व्ड सेक्टर है, जो जो फाइनेंशियल सिस्टम का पार्ट नहीं बन पा रहे उनको फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करना होता है। जो वनरेबल ग्रुप्स है, वीकर सेक्शन के, लो इनकम ग्रुप्स है, उनको फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करी जा सके अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, जिसके अंदर आपका जनधन योजना आ गई, आपके कुछ इंश्योरेंस की स्कीम आ गई जो बहुत ही सस्ते रेट पे मिल जाती है, वो सारी की सारी फाइनेंशियल इंक्लूजन का ही पार्ट है। चलो डेवलपमेंट ऑफ इंस्टीट्यूशन की अगर बात करेंगे, the Reserve Bank of India development role includes ensuring credit to productive sectors of the economy. जब भी आप देखेंगे आ, क्या कहते हैं कि कोई पर्टिकुलर सेक्टर सही काम नहीं कर रहा, सही से फंक्शन नहीं कर रहा, तो जो हमारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो कहती है कि इस सेक्टर की वर्किंग के लिए, इस सेक्टर के बेटरमेंट के लिए यहाँ पर थोड़ा क्रेडिट को दिया जाए, पैसे को दिया जाए, पैसे को रोका ना जाए। तो वहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कुछ ना कुछ स्कीम्स के थ्रू पैसे के फ्लो को मेंटेन करती है, डेवलपमेंट का एक रोल प्ले करती है।
चलो आगे कुछ research, service and data dissemination के लिए काम चलता रहता है। Reserve bank of India bulletin लेकर आती है, ओकेशनल पेपर्स लेकर आती है, वर्किंग पेपर लेकर आती है, जो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में काम कर रहा है। तो इनका भी एक फंक्शन है कि जो भी डेटा सर्विस है उनको लोगों तक पहुंचाया जाए कि क्या फंक्शंस वगैरह चल रहे हैं RBI के अंदर। ये एक ब्रीफ था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के फंक्शंस के बारे में, जो रोल उसको प्ले करना है एक इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए। आगे जाके हम अलग रेगुलेटर्स के बारे में भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा SEBI है, SEBI के क्या रोल्स या फंक्शन है उसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। इस सेशन को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। जब आपके पूरे रेगुलेटरी बॉडी का सेशन कंप्लीट हो जाएगा, हर एक रेगुलेटर के बारे में हम पढ़ लेंगे, तब आप एमसीक्यू टेस्ट को भी अटेम्प्ट कर पाएंगे। इस सेशन को हम यहीं पे रोकते हैं। ओके, टाटा, बाय बाय।